सुभास चंद्र बोश और उनकी लीडर्शिप वाली आएने के बारे में तो हम सभी ने सुना लेकिन क्या आप जानते हैं कि नेताजी से बहुत पहले एक लाला हर्दयाल थे जिनोंने इंडिया के बाहर स्पेसिफिकली USA, Canada, Britain और यौरोप में भारतियों को Indian Freedom Movement के लिए अवैर किया था लाला हर्दयाल का जन्म 1884 में दिल्ली में हुआ था और दिल्ली में पढ़ने के बाद Oxford University के Borden Scholarship पर पढ़ने के लिए इंगलेंड गये थे वह French philosopher Jean Jacobs, Russo और Swami Vivekanand के विचारों सोई influence थे इंगलेंड में अपनी पढ़ाई के दौरान वो nationalist activities में शामिल हो गए पर Britishers को इसका पता चल गया और उन्हें इंगलेंड चोड़ने के बाद लाला हर्दयाल USA गये जहां वे Indian Immigrant Community के लीडर माने जाने लगे अपने immense efforts से साल 1913 में उन्होंने बाबा जौला सिंग, संतोक सिक और सोहन सिंग भकना के साथ गदर पार्टी की स्थापना कि